नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। zen technologies के स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं। कंपनी ने क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स अनाउंस कर दी है, जो कि कंसोलिडेटेड नंबर्स की सीट मैंने ओपन की है। इसमें अमाउंट सारा ला आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, चैनल पर नए आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। सितंबर इक्कीस से दिसंबर इक्कीस में कंपनी की टोटल इनकम चेक करें, एक क्वार्टर के अंतर से सोलह पॉइंट बहत्तर करोड़ से बढ़ के आई है सत्ताईस पॉइंट निन्यानवे यानी अट्ठाईस करोड़ के आसपास की, जो कि सत्तर से अस्सी परसेंट का जंप कंपनी की टोटल इनकम में तीन महीनों के अंतराल से, एक क्वार्टर के अंतराल से हुआ है। पिछले साल देखेंगे दिसंबर बीस में सत्रह पॉइंट उनतीस करोड़ थी, जो कि इस बार बढ़ के सत्ताईस पॉइंट निन्यानवे करोड़ की हुई है, यानी इनकम ज़बरदस्त कंपनी की ग्रो करी है। लेकिन देखिए इनकम में उछाल के बावजूद भी कंपनी घाटा, बड़ा घाटा पोस्ट किया है और ईयरली के तो घाटे, मुनाफे से घाटे में आ गई है, जो कि एक्सपेंसेस टैक्सेस सारे हटा के नेट प्रॉफिट देखेंगे तिहत्तर लाख का घाटा था, वो घाटा जो है एक पॉइंट अस्सी करोड़ के आसपास का घाटा बढ़ चुका है, यानी घाटा बढ़ा है क्वार्टरली बेसिस पे। और पिछले साल देखें एक पॉइंट पिचहत्तर करोड़ का मुनाफा था, तो कंपनी आ चुकी है मुनाफे से घाटे में। अब देखिए इनकम बढ़ने के बावजूद भी कंपनी का घाटा बढ़ चुका है। इसका रीजन देखिए टोटल एक्सपेंडिचर देखने पड़ेंगे, सत्रह पॉइंट पैंतीस करोड़ से कंपनी के खर्चे बढ़ के आए हैं उनतीस पॉइंट छत्तीस करोड़ के, यानी बहुत ज़्यादा कंपनी के खर्चे बढ़ गए हैं। और ईयरली बेसिस पे भी आपको खर्चे डबल से भी ज़्यादा दिखेंगे, जो कि चौदह पॉइंट साठ करोड़ से बढ़ के उनतीस पॉइंट छत्तीस करोड़ के आए हैं। अब देखिए सबसे ज़्यादा खर्चे कंपनी ने किस एरिया में किए हैं, तो ये कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम्ड में यहाँ सबसे ज़्यादा खर्चे ग्रो किए हैं कंपनी के। ढाई करोड़ के थे करीब पिछले साल, पिछले क्वार्टर में वो बढ़ के आ गए हैं दस पॉइंट अठहत्तर करोड़ के, यानी ये खर्चे यहाँ पर अकेले चार गुना कंपनी के ग्रो हो गए हैं। उसके अलावा बात करें अगर पीबीटी यानी प्रॉफिट बिफोर टैक्स की, तिरसठ लाख के घाटे के सामने एक पॉइंट सैंतीस करोड़ का घाटा आया, जो कि पिछले साल से मुनाफे से घाटे में है, जो कि दो पॉइंट सत्तर करोड़ का मुनाफा लास्ट ईयर पीबीटी किया था। नतीजे काफ़ी ज़्यादा वीक ही देखने को मिल रहे हैं। अब देखिए बात करें ईपीएस अर्निंग पर शेयर की, तो जीरो पैसे की ईपीएस थी, नेगेटिव शो किया, मतलब थोड़ी सी कुछ पैसे ईपीएस नेगेटिव थी लास्ट क्वार्टर में, जो कि सोलह पैसे की नेगेटिव ईपीएस बन चुकी है इस क्वार्टर में, जो कि उनतीस पैसे की पॉजिटिव ईपीएस हुआ करती थी लास्ट ईयर। तो नतीजे बहुत ज़्यादा वीक हैं। देखिए बात करें अगर डेली चार्ट की, तो zen tech वही आपको याद होगा जो कंपनी एकमात्र इंडियन कंपनी है जो ड्रोन बनाती है, ड्रोन बेसिकली डील करती है। इसमें पीएलआई स्कीम और गवर्नमेंट ने काफ़ी चीज़ें अनाउंस की थी। उसके बाद ये स्टॉक दो से ढाई गुना बहुत जल्दी आपको दो ही वीक में देखने को मिला था और फिलहाल एक रेंज में ट्रेड कर रहा है जो दो सौ पच्चीस से लेके करीब दो सौ की रेंज है। दो सौ की रेंज पे स्टॉक ने कई बार सपोर्ट लिया है। जैसे खराब नतीजे हैं मेरे हिसाब से दो सौ का लेवल ब्रेक कर सकता है। एक्चुअली कंपनी की इनकम तो ग्रो करी है, लेकिन खर्चे बहुत ज़्यादा कर दिए रहे हैं, इस वजह से आपको मुनाफा ज़्यादा खराब देखने को मिल रहा है। दो सौ के लेवल को अगर ब्रेक करेगा तो फिर स्टॉक लोअर सर्किट दिखाकर आपको एक सौ पचहत्तर तक फिसल सकता है। और पहले भी अपर सर्किट या लोअर सर्किट का जो खेल इस स्टॉक में देखने को मिला है। कमेंट करके बताना अगर आपने बाय किया हुआ है और नतीजे कैसे लगे हैं। वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।